स्वागत है Hindi Prabhat के यूट्यूब चैनल में। मैं श्रवण कुमार तिवारी आपके सामने आज अलंकार टॉपिक को लेकर, अलंकार टॉपिक को लेकर के मैं आया हुआ हूँ। आइए देखते हैं कि अलंकार को कैसे, किस क्लास में कौन-कौन से अलंकार हैं और हमें कैसे अध्ययन करना चाहिए। तो ध्यान रखेंगे कि यहाँ अलंकार की बात आती है तो ये ऐसे ध्यान रखेंगे, तो यहाँ हम नाइन्थ लिख रहे हैं और यहाँ हम टेंथ लिख दे रहे हैं, यहाँ इग-, यहाँ पर हम ग्यारह कर दे रहे हैं और यहाँ बारह कर दे रहे हैं। ये सभी कक्षा नाइन्थ के, टेंथ के, ग्यारह के और माने इलेवेंथ और ट्वेल्थ, यानी नौ, दस, ग्यारह, बारह सारे कक्षा में। तो नाइन्थ वाले छात्र शब्दालंकार का अध्ययन करेंगे, याद रखेंगे शब्दालंकार। और टेंथ वाले छात्र अर्थालंकार का अध्ययन करेंगे, अर्थालंकार। और इलेवन ट्वेल्थ के छात्र ये दोनों का अध्ययन करेंगे, यानी दोनों का अध्ययन। कौन? ग्यारह बारह, कौन शब्दा और अर्थात दोनों को जोड़ करके अध्ययन करेंगे। तो शब्दा में तीन भेद हैं, जिसको कहते हैं अनुप्रास और यमक और श्लेष। यह नाइन्थ के छात्र को, जिसमें अगर दो भी तैयार कर लेते किसी दो को एक ही परीक्षा में पूछे जाते हैं जो दो नंबर के होते हैं, तो चाहे किसी एक में से किसी एक का परिभाषा और उदाहरण, यानी तीन में से किसी एक का परिभाषा और उदाहरण पूछा जाता है। और अर्थालंकार वाले माने टेंथ वाले छात्र अर्थालंकार पढ़ेंगे, इनमें भी तीन को ध्यान में रखना है, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा। यह टेंथ के छात्र ध्यान रखेंगे। और इलेवन ट्वेल्थ ये दोनों को जोड़ करके इसके अलावा भी कुछ और भी अलंकार बढ़ जाता है जो इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ना होता है, जैसे संदेह अलंकार आ जाता है, भ्रांतिमान है, दृष्टांत है, अन्योक्ति है, अतिशयोक्ति है, ये भी उनके कोर्स में बढ़ जाता है। तो लेकिन अगर ये तीन तैयार हो जाता है तो बाकी का तैयारी आराम से, और अगर मान लीजिए उधर वो भी सब तैयार नहीं होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर ये छह तैयार है तो एक ही आता है, और चाहे कोई भी इन तीनों में से कोई न कोई एक होता ही है निश्चित रूप से। तो इसलिए उम्मीद करते हैं कि अगर छह तैयार कर लेंगे तो वह तैयार नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके परीक्षा में किसी प्रकार कोई समस्या नहीं आने वाली है। तो आइए हम एक एक तो बारी बारी से समझा दे रहे हैं, जिससे कि कम समय में अधिक तैयारी हो जाए।
तो हमने फिलहाल अपने वीडियो में पहले भी अलंकार को डाला हुआ है, जिसको आप चाहेंगे तो उसको भी देख सकते हैं, लेकिन आज तत्काल मैं आप लोगों को समझा रहा हूं जिससे कि आसानी हो जाए। तो अनुप्रास अलंकार याद रखेंगे, जिसमें एक ही व्यंजन वर्णों की आवृत्ति बार-बार होती है तो वह अनुप्रास अलंकार कहलाता है। तो परिभाषा कैसे लिखेंगे? जब काव्य में एक ही व्यंजन वर्ण की आवृत्ति बार-बार होती है तो वह अनुप्रास अलंकार कहलाता है। याद रखेंगे, परिभाषा है जैसे माने परिभाषा हमने बताया, उदाहरण देखेंगे, तरनी, तनुजा, तट, तमाल, तरुवर, बहु, छाए। अब स्पष्टीकरण करेंगे, एक ही वर्ण यानी त त त त त, स्पष्टीकरण जरूर करेंगे। जैसे परिभाषा लिखेंगे, परिभाषा लिखने के बाद उदाहरण लिखेंगे, फिर ये बताएंगे कि क्यों यह अनुप्रास है। बताएंगे कि प्रस्तुत काव्य में या प्रस्तुत पद में एक ही यानी त व्यंजन वर्ण की आवृत्ति होने के कारण अनुप्रास अलंकार है। और अगर ये कठिन लगे तो रघुपति राघव राजा राम र वर्ण की आवृत्ति है। अगर ये भी कठिन लगे तो कानन कुंडल कुंचित केसा क वर्ण की आवृत्ति हो रही है। तो इस प्रकार अनुप्रास अलंकार है। और यमक अलंकार की बात आती है तो यमक अलंकार में जब काव्य में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए और उनके अर्थ भिन्न भिन्न हों तो वह अनु यमक अलंकार कहलाता है। अब यमक अलंकार का अगर आप लोग याद किए होंगे तो कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय वाह खाए बौरा जय वाह पाए बौरा। ये अगर कठिन लगे तो काली घटा का घमंड घटा, याद रखिएगा घटा शब्द दो बार आया। अगर ये भी कठिन लगे तो आप तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती हैं, यानी यहाँ बेर बेर का दो बार प्रयोग किया गया, तीन बेर खाती थी, यानी ध्यान से देख लेंगे कैसे है। तो तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती हैं। अब यहाँ बेर यहाँ है और बेर यहाँ है। यहाँ बेर का मतलब समय है, यहाँ बेर का मतलब बैर जो फल होता है। तो इस प्रकार जो तीन समय खाने वाले थे वह आज तीन बैर फल खा करके अपने समय को बिता रहे हैं। इस प्रकार ये शब्द एक ही शब्द दो बार आया, दोनों के अर्थ अलग-अलग हैं, इसलिए यह यमक अलंकार है। और श्लेष अलंकार की बात करते हैं तो श्लेष अलंकार में एक शब्द एक बार, यानी परिभाषा ऐसे लिखेंगे, जब काव्य में एक ही शब्द एक बार प्रयोग किए जाएं और उनके अर्थ भिन्न भिन्न हों तो वह श्लेष अलंकार कहलाता है। जैसे उदाहरण रखेंगे, याद रखेंगे उदाहरण, मंगन को देख पट देत बार बार हैं। उदाहरण, छोटा सरल उदाहरण एकदम दे रहे हैं, ध्यान से देखेंगे याद हो जाएगा। तो मंगन को देख पट देत बार बार हैं। यहाँ पट का याद ध्यान रखेंगे, पट शब्द एक बार प्रयोग किया गया, इसके अलग अलग दो अर्थ हैं। तो पट माने होता है वस्त्र और पट माने होता है दरवाजा, यानी कोई भिखारी, मंगल माने भिखारी, भिखारी को देखकर कोई वस्त्र दान करता तो कोई अपने दरवाजे को बंद कर लेता, यानी देना नहीं चाहता। तो इस प्रकार पट बा यानी पट बंद कर देना या पट बा, बांटना, वस्त्र देना, दान करना। तो इस प्रकार ये इसके दो अर्थ हैं। तो यह शब्द अलंकार यानी नाइन्थ के छात्र भी ध्यान रखेंगे और इलेवन ट्वेल्थ के छात्र भी ध्यान रखेंगे। टेंथ से इससे कोई लेना देना नहीं है। और टेंथ की बात करेंगे तो टेंथ के छात्रों को याद रखना है उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा। तो आइए हम बहुत शॉर्ट में, बहुत छोटे में समझा दे रहे हैं उपमा अलंकार को कैसे समझेंगे। तो ध्यान रखेंगे, उपमा अलंकार जब किसी व्यक्ति या वस्तु की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से समान गुणधर्म के आधार पर किया जाता है तो उपमा अलंकार कहलाता है। ध्यान से एक बार दो बार सुनिएगा। जैसे कहते हैं, याद रखेंगे, हरि हरि पद, फिर से लिख दे रहे हैं, हरि पद कोमल कमल सा। सबसे सरल उदाहरण है, ध्यान रखेंगे इसके चार अंग होते हैं। तो इसमें यह उपमेय है, याद रखेंगे उपमेय, और यह उपमान है, स्पष्टीकरण भी बता कर देंगे तो अच्छा है, और यह साधारण धर्म है और यह वाचक है। तो इसके चार अंग, उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, जो उपमेय जिसकी विशेषता यानी जिसकी तुलना की जाए, और उपमान जिससे तुलना की जाए, और वाचक जो शब्द दोनों के तुलना का माध्यम होते हैं, और साधारण धर्म जो गुण दोनों में यानी उपमेय और उपमान दोनों में दिखाई देते हैं उसे साधारण धर्म कहते हैं। यानी इसी साधारण धर्म मतलब जो गुण की बात होती है, जिस गुण के आधार पर हम किसी की तुलना करते हैं। तो इस प्रकार यह उपमा अलंकार है, ध्यान रखेंगे। और रूपक अलंकार की बात करते हैं यानी उपमा अलंकार, बहुत कम समय इसलिए हम आप लोगों को टारगेट पर खाली बता रहे हैं, बाकी बहुत समझा नहीं रहे हैं। हम आगे हर अलंकार को अलग-अलग समझाएंगे।
जो बेहतर और भी जाने कंपटीशन की तैयारी के लिए। अभी हम सिर्फ उतना तैयारी कराने जिससे कि आप परीक्षा में लिख करके नंबर पा लें, भले समझ में न आए लेकिन याद करके आपको लिख लेना है, भूलने ना पाए। बाकी इसको समझाने की जिम्मेदारी हमारी है, फिर हम आगे समझाएंगे। तो ध्यान रखेंगे रूपक अलंकार, रूपक का अर्थ है किसी पर आरोप लगाना, यानी जब उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाता है तो रूपक अलंकार कहलाता है। क्या ध्यान रखेंगे, परिभाषा ध्यान से सुनिएगा कि जब उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाता है तो रूपक अलंकार कहलाता है। इसका उदाहरण याद रखिएगा कि चरण, चरण कमल बंदौ हरि राई, बस इतना कर लेंगे, आपका रूपक अलंकार का परिभाषा और उदाहरण देना है। और उत्प्रेक्षा की बात करते हैं तो उत्प्रेक्षा अलंकार में ध्यान रखेंगे, जब उपमेय में उपमान की संभावना की जाती है तो उत्प्रेक्षा अलंकार कहलाता है। उत्प्रेक्षा अलंकार के वाचक होते हैं जनु जानो मन मानो, जनो मनो जानो मानो, ये वाचक हैं। यह वाचक अगर दिखते हैं तो उत्प्रेक्षा अलंकार, और अगर उदाहरण में दिखाई दे जनु जानो तो समझ जाएंगे उत्प्रेक्षा अलंकार। लेकिन आपको परिभाषा लिखना है तो जब उपमेय में उपमान की संभावना की जाए तो उत्प्रेक्षा अलंकार। जैसे इसका ध्यान रखेंगे, उदाहरण याद हो जाएगा तो बढ़िया से याद कर लीजिएगा, नहीं इससे सरल आपको अगर कोई याद होगा तो प्रयास करिएगा। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात मनो नील मणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात। ये इसी के कारण ये उत्प्रेक्षा, ये पहचान बता रहा है, ये वाचक है। और अगर दो तीन बार ध्यान से देखेंगे तो उम्मीद करते हैं कि नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सारे चारों कक्षाओं के छात्र को यह लाभ मिलेगा और निश्चित रूप से अच्छे अंक लेकर के आप लोग पास होंगे। और मैं बस यही उम्मीद करता हूं कि अब की बार नब्बे के पार, याद रखिएगा नब्बे परसेंट से ऊपर आप लोग लाइएगा। हिंदी में तो नब्बे आ जाएगा, लेकिन और भी सब्जेक्ट को ध्यान में रखते हुए आप सारे सब्जेक्ट को बढ़िया से करने के बाद जब पूरे को जोड़ा जाए तब नब्बे के पार जाएगा तो अच्छा रहेगा। बस आज इसी के साथ हम आपकी परीक्षा के लिए शुभकामना देते हैं कि इसके बाद हम परीक्षा के परीक्षा के पहले अब हमारे वीडियो को आप लोग नहीं देख पाएंगे, परीक्षा देने के बाद ही देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप अब इसी के साथ बढ़िया से परीक्षा दीजिएगा और मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। बस आज इसी के साथ मैं आपको धन्यवाद देता हूं। बस नमस्कार।